सारे लोग हैं जो कि कह रहे हैं कि सिर्फ एक समुदाय विशेष है, एक तबका विशेष है जिसके लिए ram mandir की आस्था है, पर क्योंकि आप सोशल रिफॉर्मर हैं, आप जैन मुनि हैं, जैन समुदाय का ram mandir से क्या जुड़ाव है? जैन समाज का ram mandir में या प्रभु श्री राम में क्या श्रद्धा है और क्यों?
देखिए, मैं आपसे कहूं, जब तक अ, अ, अधूरा ज्ञान होता है ना, अ, तब तक इस तरह की बात आपको बताऊं मैं, आप आज आपके माध्यम से, Times Now के माध्यम से मैं देश और दुनिया के श्रोताओं को स्पष्ट करना चाहता हूं। जैन परंपरा में जो स्थान प्रथम तीर्थंकर आदिनाथ भगवान ऋषभ का है, जो चौबीसवें तीर्थंकर भगवान महावीर का है, वही जैन परंपरा में स्थान मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम का है। जैन रामायण में Maryada Purushottam श्री राम को मोक्षगामी माना गया है, यानी कि उन्होंने निर्वाण को प्राप्त किया है, हैं? तो जो स्थान ऋषभ का है, जो स्थान महावीर का है, वही स्थान प्रभु श्री राम का है। दूसरी बात मैं और कहना चाहता हूं, जब जैन और इसको अलग करते हैं, मैं आपको बताऊं, जैन परंपरा में जैसे हर व्यक्ति प्रातःकाल नमस्कार महामंत्र का स्मरण करता है, ठीक उसी तरह से हमारे यहां पर सोलह महासतियों के स्मरण का विधान मिलता है। प्रातःकाल उठ करके लोग सोलह महासतियों को स्मरण करते हैं। और आपको बताऊं, उन सोलह महासतियों में एक महासती है, वो है सीता जी। दूसरी महासती है जिनका नाम है अंजना जी, जिनके पुत्र हनुमान हुए, अंजना सुत हनुमान। तो जैन परंपरा और हिंदू परंपरा, ये तो वोट बैंक की राजनीति के कारण से लोग आपस में बांटने का काम करते हैं। महापुरुष तो जो है वो सभी के, जैसे नदी का पानी, वृक्ष का फल, सूर्य की रोशनी, चंद्रमा की शीतलता, ये सबके लिए होती है। महापुरुष किसी एक वर्ग विशेष के नहीं होते। और ये जरूर मैं कहना चाहूंगा, आपने जब कहा है कि हिंदू और जैन परंपरा, जैन परंपरा में भगवान राम का वही स्थान है जो भगवान ऋषभ और महावीर का स्थान है।
आज जबकि जो ram mandir के आसपास जो, जो टेंट सिटी बनाई जा रही है, जहां लोगों को ठहराया जा रहा है, आ, Mata Shabari, Nishad Raj, all of them are also being incorporated into the celebration of Lord Ram. आपको क्या लगता है इससे किस तरीके का मैसेज दिया जा रहा है?
नहीं, इससे संदेश ये है कि प्रभु श्री राम किसी को ऊंच नीच नहीं मानते थे, वो, वो किसी को वर्ग विशेष में जन्म लेने से नहीं, क्योंकि महापुरुषों का कथन होता है कि मनुष्य जन्म से नहीं कर्म से महान होता है। उसके कर्म अच्छे होने चाहिए, उसके संस्कार अच्छे होने चाहिए, उसके कार्य अच्छे होने चाहिए। इसलिए महापुरुषों ने कभी जाति के आधार पर भेदभाव नहीं किया। आप देखिए, महावीर ने चंडाल को अपने यहाँ दीक्षित किया है, है? हरि किसी कुमार चंडाल को दीक्षित किया है।
तो महापुरुष जो हैं वो कभी भी जातिवाद, जातिवादी जुनून या सांप्रदायिक कट्टरता की बातें नहीं करते हैं। वे तो मानव मात्र के हित कल्याण की बात करते हैं, वे छत्तीसी कौम के कल्याण की बात करते हैं। ये तो राजनीतिज्ञ लोग अपने स्वार्थ के लिए समाज को बांटते हैं, जातियों में बांटते हैं, जातिवाद को उभारते हैं, सांप्रदायिकता को उभारते हैं। लेकिन मेरी दृष्टि में जातिवादी जुनून और सांप्रदायिक कट्टरता ये लोकतंत्र के दुश्मन है। लोगों को इस चंगुल में नहीं फंसना चाहिए।
आप जातिवाद, जुनून और सांप्रदायिक कट्टरता की बात कर रहे थे। आपने सुना होगा एक बिहार के मंत्री हैं, मंत्री नहीं है, एमएलए हैं वहाँ के, उन्होंने कहा कि मैं प्रभु श्री राम में विश्वास ही नहीं रखता क्योंकि मैं शूद्र हूँ, मैं हिंदू नहीं हूँ, मैं शूद्र हूँ, और ब्राह्मण वो शूद्र को हमेशा दबा करके रखते हैं। क्या आपको लगता है कि ram mandir इस तरीके की जो विभाजनकारी राजनीति है उस पर चोट करेगी?
इसका इस तरह की बंटवारे की मैं तो कहूंगा, बल्कि ये राम जन्मभूमि की प्राण प्रतिष्ठा जो है, ये इसको एक समरसता का माहौल बनाने के लिए आधार बनाना चाहिए। इससे भाईचारा बढ़ सकता है, समरसता बढ़ सकती है, आपस में सौहार्द बढ़ सकता है। और मैं आपको बताऊं, मैं अपनी ओर से कुछ नहीं कह रहा हूं, महावीर वाणी का प्राकृत भाषी का आपको एक श्लोक कह रहा हूं। वो कहते हैं, कम्मुणो बम्मुणो होई, कम्मुणो होई खत्तियो, वैसो होई कम्मुणो, शुद्धो हवई कम्मुणो। मनुष्य फिर से कहूंगा इसको, अगर मैं हिंदी भाषा में कहूं, वो कहते हैं कि जन्म से नहीं कर्म से हम प्रतिदिन उठते ही सोच से निवृत्त होते हैं। हम उस समय हमारी भूमिका वो होती है, हम जिस समय पूजा पाठ करते हैं हमारी दूसरी भूमिका है, जब हम घर परिवार समाज और राष्ट्र की सुरक्षा करते हैं हमारी तीसरी भूमिका है, है ना। जब हम आजीविका का उपार्जन करते हैं हमारी अलग भूमिका है। हर व्यक्ति अपने आप के अंदर ब्राह्मण भी है, क्षत्रिय भी है, वैश्य भी है, शूद्र भी है। भला कौन है जो अपने शरीर की सफाई नहीं करता है? तो इस तरह से किसी जाति को उससे जोड़ना ये बिल्कुल जो है मानव जाति का अपमान है। ऐसा कदापि नहीं होना चाहिए। इंसान इंसान में भेद नहीं करना चाहिए। कुण ऊंचो कुण नीचो, मिनख मिनख में भेद भावरी, भीत अर मत खींचो, कुण ऊंचो कुण नीचो। कोई ऊंच नहीं है, कोई नीच नहीं है। व्यक्ति अपने कार्यों से, कर्मों से, संस्कारों से ही श्रेष्ठ होता है। किसी जाति कुल में जन्म होने से कोई ऊंच और नीच नहीं होता है। ये कदापि स्वीकार्य नहीं है।
In an ideal world that would be true, but then that happened, then how would we ever have politics? Acharya ji, हमसे बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Quick look at what else is making news across the country.